सावन का महीना चल रहा है और ऐसे में भगवान शिव की पूजा अर्चनक कर उन्हें प्रसंद करने का प्रयास कर रहे हैं और हाली में सूत्रों के हवाले से खबर वाइरल हो रही है कि पटेल चौक स्थित काली मंदिर में शिव जी की सवारी नंदी को दूद पीते हुए देखा गया है अब इसे अंध्विश्वास कहें या फिर आस था शनिवार की शाम पटेल चौक में काली मंदिर में नंदी बाबा को दूद और पानी पिलाने के लिए मानो भक्तों का सैलाब उमड़ पड़ा बताया जा रहा है कि शनिवार से शाम नंदी भगवान के द्वारा जल और दूद पीने की खबर जैसी ही सुर्खियों में आई उसके बाद तो मानो महिलाओ और पुरुषों की काली मंदिर परिसर में भरमार लग गई हो इस दोरान लोगों ने बारी बारी से नंदी भगवान को पानी और दूद पिलाने का काम किया खास बात तो ये थी कि चब चब नंदी भगवान द्वारा चम्मच और कटोरे से दूद या पानी पिया गया तब तब भक्तों ने खुब जोरदार से ताली कर उनका स्वागत किया यहां के स्थानिय लोगों का इस पर कहना है कि इस मौके पर कई धार्मिक महिलाओं ने दावा किया है उन्होंने कई बार नंदी भगवान को अपने हाथों से दूध और पानी पिलाया है हर बार नंदी बाबा ने उनकी प्रात्मा सुविकार कर चमच और कटोरी में रखे पानी और दूध को पिया है फिलहाल पटेल चौक स्थित काली मंदिर में आस्थावान, महिलाएं और पुरुष लंबी कतारे लगाये हुए खड़े हैं और बड़े पैमाने पर शद्धालू अपने हाथों से उनकी चमच और कटोरे से नंदी भगवान को दूध और पानी पिला रहे हैं और इन दिनों सोशल मीडिया पर ये वीडियो बहुत जादा ही वाइरल हो रहा है हाला कि हमारा चैनल इस खबर की कोई पुष्टी नहीं करता है निक्सनाइन स्प्रीचोल से आर्थिक रिपोर्ट